लास्ट एपिसोड में हमने देखा तानसेन ने सभी एल्डर्स को हरा दिया था और फिर तानसेन सभी एल्डर्स को हाउतियान हैमर टोकन दिखाता है, जिसे देखकर वहां मौजूद सभी हैरान हो जाते हैं और फर्स्ट एल्डर कहता है, ये तो हैमर टोकन है। फिर तानसेन फर्स्ट एल्डर की ओर बढ़ता है और हैमर टोकन को उनके हाथ में देते हुए कहता है, आप सभी मेरे ग्रैंडफादर के जैसे हो, मैं आपको ऑफेंड नहीं कर सकता हूँ। मैंने ये सब अपने ग्रेट ग्रैंडफादर के ऑर्डर पर किया है, जिस पर फर्स्ट एल्डर तानसेन को टोकन वापस देते हुए कहते हैं, क्या तुम्हें इसके साथ कोई और मैसेज मिला है? तो तानसेन उन्हें बताता है, ये हैमर टोकन मुझे मेरे ग्रेट ग्रैंडफादर ने इसलिए दिया है ताकि मैं अपने फादर को आप सभी के सामने सही प्रूफ कर सकूं और क्लियर स्काई हैमर की पुरानी पोजीशन को फिर से पहले जैसी कर सकूं और हमें हाओतियान सैक्ट को वापस अपनी पहले की स्थिति में लाने को कहा है, जिसे सुनकर वहां मौजूद सभी लोगों में जोश आ जाता है। और फिर तानसेन कहता है कि ग्रेट ग्रैंडफादर ने मुझे कहा था कि उनकी हमारे क्लैन के रिट्रीट का डिसीजन सबसे बड़ी मिस्टेक थी। हालांकि इसने हमारे क्लैन की पावर को कुछ समय के लिए तो बचा लिया और हमारे सभी लोगों को भी सुरक्षित कर लिया, लेकिन इससे हमारे सैक्ट का फ्यूचर पूरी तरह से खराब हो चुका है। हालांकि तब हम छिपकर खुद को सुरक्षित कर चुके थे, पर उसी वक्त हम सबसे इम्पोर्टेंट चीज हार चुके थे और वो थी मार्शल हॉल के सामने खड़ा होना और उनसे फाइट करके अपनी आजादी को हासिल करना। अगर ग्रेट ग्रैंडफादर ने इसका फैसला ना किया होता और मार्शल हॉल के साथ फाइट की होती तो मार्शल हॉल जहां पर है वहां कभी ना होता। ये सुनकर तांगजियो कहता है, तो क्या तुम्हें लगता है कि ये सब मेरे डैड की गलती थी? हालांकि वो निर्णय उनके लिए बहुत मुश्किल था, पर उन्हें खुद पर पूरा यकीन था कि आने वाले टाइम में हमारी पावर ज्यादा हो जाएगी और तब हम स्पिरिट मास्टर वर्ल्ड में फिर से अपनी जगह बना सकते हैं। जिस पर तानसेन कहता है, मैं आपकी सभी बातों को अच्छे से समझता हूँ, पर आपको क्या लगता है कि हम इस काम को आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि हमने तो अपने ही लोगों का भी साथ नहीं दिया। जिस पर फर्स्ट एल्डर कहते हैं, अब जो बीत गया है उसके बारे में तो हम कुछ भी नहीं कर सकते, पर तुम बता सकते हो कि अंकल अभी कहाँ है, क्योंकि अगर वो वापस आ जाते हैं तो उनका नाम ही काफी है हमारे सैक्ट की रेपुटेशन को ठीक करने के लिए। जिस पर तानसेन कहता है, ग्रेट ग्रैंडफादर ने क्लियर स्काई क्लैन में वापस लौटने से मना कर दिया है, क्योंकि वो ऐसे क्लैन में वापस नहीं आना चाहते जो खुद को छिपाने का फैसला करता है और अपनी मुसीबतों का भी सामना नहीं कर सकता है। इसलिए हमें उनके आने का इंतजार नहीं करना चाहिए और हम सभी का ये कर्तव्य है कि हम सभी अपने क्लैन को फिर से पहले वाली पहचान दिलाएं। जिस पर तांगजियो कहता है, इसी कारण ग्रैंडपा ने तुम्हें ये हैमर टोकन सौंप दिया, तो क्या उन्होंने तुम्हें चीफ की पोजीशन के लिए भी कहा है? जिस पर तानसेन कहता है, ये फैसला बड़े लोगों का है, मुझे इसमें दखल देने का अधिकार नहीं और इसमें कोई शक नहीं कि आप ही इस सेक्ट के प्रभारी है, जिस पर फर्स्ट एल्डर कहते हैं, अब जबकि अंकल ने तुम्हें हैमर टोकन सौंपा है, इसका मतलब है कि वो पहले ही आपकी क्षमताओं और व्यक्तित्व को पहचान चुके हैं, तो आपको चीफ के पद के लिए मना नहीं करना चाहिए। जो कहने के साथ ही सभी एल्डर्स तांगसेन के सामने झुक जाते हैं, जो देखकर तांगसेन हैरान हो जाता है और सेकंड एल्डर से कहता है, ये आप क्या कर रहे हैं, मैं ये एक्सेप्ट नहीं कर सकता, और उन्हें उठने को कहता है, जिस पर वो कहते हैं, हमारा हक बनता है कि हम हैमर टोकन का सम्मान करें और ये हमारे सैक्ट के स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस हैं। जिसके साथ ही एल्डर अपने सभी स्टूडेंट से कहते हैं, सुनो ध्यान से सभी मेरे साथ, हमारे चीफ को रिस्पेक्ट दो। जिसके साथ ही सभी स्टूडेंट्स झुकते हुए कहते हैं, respect for the hammer token, respect for the chief justice. इसके बाद तांगसेन सभी एल्डर्स को खड़ा होने के लिए कहता है और फिर उन सभी को उसके ऊपर ट्रस्ट करने के लिए थैंक यू कहता है और कहता है, हाउतियांग ट्राइब किसी एक इंसान का नहीं है, ये पूरे वर्ल्ड का है और हम सभी को दिखा देंगे कि हमारा ट्राइब सबसे बेस्ट है और अब से हम सिर्फ अपने ट्राइब की ग्लोरी की रक्षा ही नहीं बल्कि पूरे डोलो कॉन्टिनेंट की भी रक्षा करेंगे। जो कहने के साथ ही तांगसेन अपनी गॉड लाइट को पूरे सैक में फैला देता है, जिससे सभी में एक नया ही जोश भर जाता है और सैक्ट के नारे लगाने लगते हैं। और इसके बाद तांगजियो अपने भाई तांगहाओ के पास आता है और कहता है, मुझे पता है कि तुमने आज तक कितना संघर्ष किया, पर अब से तुम्हें ये नहीं करना होगा। जो कहने के साथ ही वो तांगहाओ को उसकी दोनों सोल बॉर्न वापस दे देता है और कहता है, मैं जानता हूँ तांगसेन तुम्हें रिकवर कर देगा, पर तांगहाओ उन बॉर्न को लेने से मना कर देता है। तो तांगजियो कहता है, तुम क्लियर स्काई हैमर के प्राइड हो। जो सुनकर तांगहाओ उन बोन्स को ले लेता है। और फिर अगले सीन में हम तांगसेन और तांगहाओ को एक साथ एक रूम में देख पाते हैं, जहां तांगसेन पहले तो अपनी गॉड लाइट को एक्टिवेट करता है और फिर अपनी blue silver emperor right leg spirit bone technique का इस्तेमाल करता है और उन दोनों सोल बॉन्ड को तांगहाओ से जोड़कर उसके अंगों को रीजनरेट करने लगता है, जिसके साथ ही तांगहाओ से पावरफुल स्पिरिट एनर्जी निकलती है और उसका हाथ और पैर रीजनरेट हो जाते हैं। और फिर तांगसेन रूम से बाहर आता है, जहां सभी उसका इंतजार कर रहे होते हैं और तांगसेन के पीछे पीछे तांगहाओ बाहर आता है, जिसे देखकर आयन बहुत ज्यादा खुश हो जाती है और तांगहाओ से लिपट जाती है। और तभी वहां पर तांगसेन की आंट आ जाती है और तांगसेन उन्हें ग्रीट करता है। और इसी के साथ आज का हमारा ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है। अगला एपिसोड मैं जल्दी डालने वाला हूँ।